Hello everyone, welcome back to our channel future study. तो इस वीडियो में जो आपको BA Programme semester third के स्टूडेंट है, जो आपके Discipline Subject है, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर आपको बताने जा रहे हैं। History of India from 1200 से जो 1700 आपकी हिस्ट्री है, और ये क्लास हमारी सेवन है। इससे पहले बाकी की क्लासेस आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा, हर क्लास आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। और जो इसमें हमने ये क्वेश्चन लिया है जो आपके सामने ये दिख रहा है, एक सत्ता के स्रोत के रूप में सूफियों का वर्णन कीजिए तथा चिश्ती सिलसिला पर निजामुद्दीन औलिया के महत्व का मूल्यांकन कीजिए। और एक क्वेश्चन इस टाइप से आएगा, मध्यकाल में चिश्ती सिलसिला का महत्व का मूल्यांकन कीजिए। तो आपके पेपर में चिश्ती सिलसिला जहाँ पर भी आता है इसका आंसर आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपको आंसर हम बताते हैं। इससे पहले जो हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बनाई है अभी तक नहीं देखा तो देख लीजिएगा, उन्हीं में से आपके क्वेश्चन आने वाले। हम सभी क्वेश्चन के आंसर तो नहीं करा सकते, कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको बताएं एंड कुछ क्वेश्चन के जो नोट्स है आपको टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दिया, तो आप वहां से भी देख के कर सकते हैं स्टडी। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको हम बताते हैं। आपका आंसर यहाँ से स्टार्ट है, आप देख सकते हैं। भारत में विभिन्न सूफी विचारधारा में चिश्ती और सुहाबादी विचारधारा सिलसिला प्रमुख थी। तो जो भारत में ना दो विचारधाराओं को प्रमुख माना जाता था, इंपॉर्टेंट, जैसे फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है। भारत में चिश्ती विचारधारा की स्थापना मुहिमुद्दीन चिश्ती ने की। तो भारत में जो चिश्ती सिलसिला है उसकी स्थापना इनके जरिए की गई थी और ये ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में ना भारत पहुंचे थे और अजमेर में अपना केंद्र स्थापित किए। इन्होंने भारत कब आए तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में आए थे और अजमेर में अपना केंद्र स्थापित कर लिया उस टाइम। चिश्ती संप्रदाय के सूफियों ने निम्न जातियों के हिंदू से संबंध स्थापित किए। जो चिश्ती जो होते हैं उनके जो सूफिया होते हैं उन्होंने किससे, जो हिंदू जाति है ना उनसे अपने संबंध बनाने स्टार्ट कर दिए थे, किंतु उसमें सरे उसमें बड़े पैमाने पर ऐच्छिक धर्म परिवर्तन का अभाव था। उसमें धर्म के जो परिवर्तन थे ना उसके देख सकते हैं उसमें अभाव था। ऊंची जाति के हिंदू काफ़ी समय तक सूफी संतों से अलग रहे और जो ऊंची जाति के होते हैं ना वो सूफी संतों से अलग रहते थे निम्न जातियों से। चिश्ती चिश्ती संप्रदाय के संत सादगी और निर्धनता में आस्था रखते थे। वे व्यक्तिगत संपत्ति को अपने आध्यात्मिक जीवन के विकास में बाधक मानते थे। तो जो उनका था ना वो सादगी को एक मानते थे, निर्धनता में आस्था रखते थे और जो आध्यात्मिक जीवन होते हैं ना उनके जीवन के लिए वो व्यक्तिगत जो संपत्ति होते हैं उन्हें बाधक मानते थे। यथापि उसमें से कईयों ने गृहस्थ जीवन अपनाया था और उनके संतानों भी थी, फिर भी उनमें से बहुत ही थोड़े के पास अपने निवास स्थान थे। तो जो उनका ये अपनाया था एंड उनकी संतान उनके बच्चे भी होते थे, लेकिन जो बहुत कम लोगों के पास ना उनका जो निवास निवास स्थान कह सकते हैं, जिसे आप घर कह सकते हैं, वो थे।
साधारणतः वे राज्य से कोई वजीफा नहीं लेते थे, तो फिर धनी मनी लोग कुछ दान में देते थे तो उसी से अपना जीवन व्यतीत करते थे। तो जो राज्य द्वारा ना उसे उन्हें कोई भी जो पैसे वैसे नहीं लिए जाते थे अपनी हेल्प के लिए। और जो धनी लोग होते हैं ना अपनी मर्जी से जो भी कुछ दान कर दान करते हैं उसी से वो अपना जीवन व्यतीत करते हैं। कभी-कभी उन पर कर्ज भी हो जाते थे और उन पर कर्ज भी हो जाते थे जब पैसे की कमी आएगी तो। कहा जाता है कि शेख फरीदागंज एक शिखर भूखों मरते थे पर किसी से भोजन व धन व धन नहीं मांगते थे। और जो ये है ना ये भूखे मर सकते हैं लेकिन किसी से जो धन कहते हैं वो एंड भोजन नहीं मांगते, मतलब भीख नहीं मांग सकते थे किसी के आगे। चिश्ती संप्रदाय के सूफी साधक इस्लाम की रूढ़िवादी विचारधारा को त्याग कर हिंदू मुसलमान का संबंध करवाना चाहते थे। और जो चिश्ती संप्रदाय के लोग थे वो इस्लाम की जो रूढ़िवादी विचारधारा उसे त्याग कर जो हिंदू मुसलमान में संबंध मतलब दोनों में एकता कराना चाहते थे। भारतीय समाज को ये उनकी सबसे बड़ी देन लगी। और ये सबसे अच्छी जो बात है कि जो हिंदू और मुस्लिम में संबंध स्थापित करना, मतलब ये भेदभाव कम करना जाति के नाम पर। उन्होंने मुस्लिम शासकों की धर्म परिवर्तन की नीति का विरोध किया और उसे अनावश्यक बताया। और जो चिश्ती सिलसिला थे उन्होंने जो मुस्लिम जाति होते हैं जैसे धर्म परिवर्तन कराए जा रहे हैं तो उसका विरोध किया था और उन्होंने ये भी बताया था कि इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर ख़त्म हो चुका है। अगर ये आपका क्वेश्चन आएगा तो शॉर्ट नोट में लिखने को आएगा और ये अच्छे पॉइंट है, ये आपको दो पेज में आराम से ये लिख सकते हैं। आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, देख लीजिए। तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा एंड इसके बाकी की क्लासेस सिक्स तक आप देख लीजिएगा, ये क्लास सेवन है और टेलीग्राम ग्रुप में हमारे नोट्स मिल जाएंगे, तो वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.